नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए 14 JANUARY 2023 से बनने वाले Haryana current affairs से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले Compitition exam में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार के द्वारा नेशनल गेम्स के खिलाड़ियों को स्वर्ण पदक जीतने पर कितने रुपए की राशि प्रदान की जाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी सात लाख रुपए की राशि अब कैश अवार्ड के रूप में नेशनल गेम्स के खिलाड़ियों को स्वर्ण पदक जीतने पर दी जाएगी और पाँच लाख रुपए की राशि आपकी सिल्वर मेडल जीतने पर और कांस्य पदक जीतने पर तीन लाख रुपए की राशि, यानी यह राशि आपकी पहले पाँच लाख रुपए दी जाती थी स्वर्ण पदक जीतने पर, अब इसे बढ़ाकर सात लाख रुपए कर दिया है। सिल्वर मेडल जीतने पर तीन लाख रुपए दिए जाते थे, अब इसे पाँच लाख रुपए कर दिया है। और कांस्य पदक जीतने पर यह राशि आपकी दो लाख रुपए दे जाती थी, अब उसे तीन लाख रुपए कर दिया है। और प्रतिभागी खिलाड़ियों को नेशनल गेम्स में प्रतिभागी खिलाड़ियों को इक्यावन हजार रुपये की राशि कैश अवार्ड के रूप में दी जाएगी। यानी पहले आपकी स्वर्ण पदक जीतने पर कितनी थी, पाँच लाख, अब बढ़ाकर कर दिया सात लाख। सिल्वर मेडल जीतने पर आपकी तीन लाख थी, इसे बढ़ाकर कर दिया पाँच लाख। और कांस्य पदक जीतने पर थी आपकी दो लाख, इसे बढ़ाकर कर दिया अब आपका तीन लाख। और प्रतिभागी खिलाड़ियों को इक्यावन हजार रुपये की राशि भी दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए की राशि दी जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को छह करोड़ रुपए की राशि दी जाती है, जबकि रजत पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को चार करोड़ रुपए की राशि और कांस्य पदक विजेता को ढाई करोड़ रुपए की राशि दी जाती है। और प्रतिभागी खिलाड़ी को यानी ओलंपिक में प्रतिभागी खिलाड़ी को पंद्रह लाख रुपए की राशि दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाड में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को कितनी राशि दी जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका तीन करोड़ रुपए की राशि, यानी एशियाड में स्वर्ण पदक जीतने पर हरियाणा प्रदेश के द्वारा तीन करोड़ रुपए की राशि दी जाती है, जबकि रजत पदक विजेता को डेढ़ करोड़ रुपए की राशि और कांस्य पदक विजेता को पचहत्तर लाख रुपए प्रदान किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खिलाड़ियों को कितनी राशि दी जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका राष्ट्रमंडल खिलाड़ी यानी जो स्वर्ण पदक जीतता है उसको डेढ़ करोड़ रुपए की राशि दी जाती है राष्ट्रमंडल खेलों में। रजत पदक जो आपके रजत पदक विजेता है इनको पचहत्तर लाख रुपए की राशि और कांस्य पदक विजेता है इसको पचास लाख रुपए की राशि सरकार के द्वारा दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में खेलों में दिए जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका भीम अवार्ड, जो कि राज्य में खेलों में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है और ये राज्यपाल के द्वारा प्रदान किया जाता है और इसमें पाँच लाख रुपए की राशि भी प्रदान की जाती है। और भीम अवार्ड की शुरुआत आपकी की गई थी 2001 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana Saraswati heritage development board के उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी धूमन सिंह को Haryana Saraswati heritage development board के उपाध्यक्ष है और इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल का सचिव किसे बनाया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका शेखर विद्यार्थी को, जिसे राज्यपाल का सचिव बनाया गया है। और वर्तमान में राज्यपाल कौन हरियाणा के? तो बंडारू दत्तात्रेय, जो कि अठारहवें नंबर के हरियाणा के राज्यपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के महानिदेशक का कार्यभार किसे दिया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका पीसी मीणा को सूचना एवं जनसंपर्क विभाग का महानिदेशक का कार्यभार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरको बैंक के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका हुकुम सिंह को, हुकुम सिंह भाटी को हरको बैंक का चेयरमैन नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा पशु विकास बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका धर्मवीर को, जिसे हरियाणा पशुधन विकास बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा बीज विकास निगम लिमिटेड का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका सुमित राणा को, जिसे हरियाणा विकास बीज लिमिटेड का चेयरमैन नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद बेंगलुरु नेक के द्वारा ए प्लस ग्रेड का प्रमाण पत्र दिया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय, जिसे राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद बेंगलुरु के द्वारा ए प्लस ए प्लस ग्रेड का प्रमाण पत्र दिया गया है, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा। और गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय की स्थापना आपकी कब की गई थी? तो उन्नीस सौ पिचानवे में गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, यानी उन्नीस सौ पचानवे में गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। और इसके संस्थापक कौन थे? तो चौधरी भजनलाल इसके संस्थापक थे। और गुरु जम्भेश्वर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय आपका कहाँ पर है? तो ये हिसार जिले में स्थित है। और हिसार जिले की स्थापना कब हुई थी? तो हिसार जिले की स्थापना आपकी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी। और हिसार जिले को मैग्नेट सिटी, स्टील सिटी और इस्पात नगरी के उपनाम से भी जाना जाता है।
कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की स्थापना आपकी कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी आपकी 1956 में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। और कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की पत्रिका का नाम क्या है? तो कैरियर 360, जो कि इनकी प्रमुख पत्रिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो हरियाणा एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय की स्थापना आपकी 1970 में की गई थी। और ये कहाँ पर है? तो ये भी आपका हिसार जिले में स्थित है। और इसका पुराना नाम क्या था? तो इसका पुराना नाम था पंजाब कृषि विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महर्षि विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी आपकी 1976 में। और ये किस जिले में स्थित है? तो ये रोहतक जिले में स्थित है। और रोहतक जिले की स्थापना कब हुई थी? तो 1 नवंबर 1966 को रोहतक जिले की स्थापना की गई थी। रोहतक और चरखी दादरी हरियाणा के दो मात्र ऐसे जिले हैं जिनकी सीमा अन्य दूसरे राज्यों के साथ नहीं लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में दूध संयंत्र का प्लांट लगाया जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, या, यानी ऑप्शन नंबर डी, यानी रेवाड़ी जिले में दूध संयंत्र का प्लांट लगाया जाएगा। और यह प्लांट आपका 200 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध की उपलब्धता वर्तमान में कितनी हो गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 1344 ग्राम, जो कि हरियाणा में प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता वर्तमान में 1344 ग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस जिले में की गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका करनाल जिले में। राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्थान की स्थापना आपकी करनाल जिले में की गई है। और राष्ट्रीय दुग्ध अनुसंधान संस्थान आपका 1923 में Imperial Institute of Animal Husbandry and Dairy के रूप में बंगलुरु में इसकी स्थापना की गई थी, लेकिन 1955 में इसका मुख्यालय बंगलुरु से करनाल में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा डेयरी विकास सहकारी परिसंघ लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 1970 में हरियाणा डेयरी विकास सहकारी परिसंघ लिमिटेड की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म किस जिले में स्थित है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका हिसार जिले में, जो कि एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा अनुसूचित जातियों के लोगों के लिए पशुओं का मुफ्त इलाज करने वाला देश का कौन सा राज्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका पहला राज्य। हरियाणा अनुसूचित जातियों के लोगों के पशुओं का मुफ्त में बीमा करने वाला देश का एकमात्र पहला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में द्वितीय आलू कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी करनाल जिले में आपका द्वितीय आलू कॉन्क्लेव का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता प्रकाश कौर मूक बधिर एवं वाणी विकलांग केंद्र किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका करनाल जिले में आपका माता प्रकाश कौर मूक बधिर वाणी विकलांग केंद्र स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस जिले में अमरूद व लहसुन का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका करनाल जिले में, जहां पर आपका अमरूद व लहसुन का सर्वाधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा भावांतर भरपाई योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 2018 में प्रदेश में हरियाणा भावांतर भरपाई योजना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रहवीं लोकसभा से सांसद संजय भाटिया का संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका करनाल जिले से, जो कि सत्रहवीं लोकसभा के सांसद है संजय भाटिया, और इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध है करनाल जिले से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क सुरक्षा सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी 11 से 17 जनवरी तक सड़क सुरक्षा सप्ताह दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका अंबाला जिला, जो कि राज्य में पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व वाला जिला है। और राज्य में सड़कों का सबसे कम घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो आपका जींद जिला, जो कि आपका कच्ची सड़कों वाला घनत्व वाला जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में सड़कों का सर्वाधिक क्षेत्रफल लंबाई वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका भिवानी जिला, जो कि क्षेत्रफल में भिवानी आपका सबसे लंबाई वाला जिला है। और सड़कों का सबसे कम क्षेत्रफल लंबाई वाला जिला कौन सा है? पंचकुला और फरीदाबाद, यानी ये दो जिले हैं जो कि आपके सबसे कम क्षेत्रफल लंबाई वाले जिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका नेशनल हाईवे नाइन, जो कि आपका राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। और इसकी कुल लंबाई कितनी है? तो दो सौ छियासी किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। और ये प्रदेश के सिरसा, फतेहाबाद, डबवाली, हिसार, हांसी, रोहतक और बहादुरगढ़ इन जिलों से होकर गुजरता है। और सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो नेशनल हाईवे 64। और इसकी कुल लंबाई कितनी है? तो इसकी मात्र पाँच किलोमीटर की लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एमपी की कुल लंबाई कितनी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका एक सौ पैंतीस पॉइंट पैंसठ किलोमीटर, जो कि आपकी के एम पी की फुल फॉर्म होती है आपकी कुंडली मानेसर पलवल। और इसकी कुल लंबाई कितनी है? एक तो एक सौ पैंतीस पॉइंट पैंसठ किलोमीटर ये लंबा है। और इसका दूसरा अन्य नाम क्या है? तो इसका वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे, जो कि के एम पी का दूसरा नाम है। और के एम पी की फुल फॉर्म है कुंडली मानेसर और पलवल। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके जरूर बताएं कि निम्नलिखित में से सिंचाई एवं जल संसाधन का विभाग किसे दिया गया है। हमारे पास फोर ऑप्शन है मनोहर लाल खट्टर, दुष्यंत चौटाला, अनिल विज या बनवारी लाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि पिछली वीडियो में पूछा गया था कि हरियाणा बीज विकास निगम लिमिटेड का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी सुमित राणा को, जिसे हरियाणा बीज विकास निगम लिमिटेड का चेयरमैन नियुक्त किया गया, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी राइट रहेगा। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।